सो फाइनली दोस्तों हम पहुंच चुके हैं Badrinath धाम और जैसे कि आप देख सकते हो कितना ज़्यादा भीड़ है यहाँ पे और मौसम काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो रखा है जैसे कि आप देख ही सकते हैं। सो, दोस्तों केदारनाथ धाम के दर्शन करने के बाद अब हम जा रहे हैं Badrinath धाम की ओर। जी क्या है बताओ, थोड़े से इसके बारे में बताइए आप। हैं? पूजा के काम आती है
ये जब शादी में वो बीज बीज हो गए टेमरू टेमरू
क्या? मतलब कि क्या नाम से, मतलब क्या नाम है इसका? है टेमड़ू।
गढ़वाली में टेमरू, ये निम्मा तेज बा।
अच्छा, तेज का।
हिंदी में
तेज बा।
मैं पहली बात सुना तेज माल
हाँ, अपन की टेमरू नहीं बोले।
हम तो टेमरू बोला ना, हिंदी में भी टेमरू बोले, एक बीज भी बोला टेमरू बिकता बयान हिंदी में भी टेमरू बोला।
हम भी टेमरू बोले।
तेज तेज माल तेज माल की बात सुना ये टेमरू बोल ये इसके बीज, ये का बीज बहुत महंगा बिकता।
सो, दोस्तों आप लोगों को भी इसके बारे में पता है तो ज़रूर बताइए कमेंट करके। और हम पहुंचने वाले हैं नियरली Badrinath धाम के लिए। तो अभी शाम हो चुकी है और आप देख सकते हो ट्रैफिक इतना ज़्यादा लगा हुआ है और जो रास्ता है वो भी काफ़ी ख़राब हो रखा है क्योंकि मुझे लग रहा है इधर रोड बन रही है। तो अभी आप देख सकते हो बाइक वाले कुछ ज़्यादा ही जैसे कि जा रहे हैं तो काफ़ी ज़्यादा क्राउड तो उन्हीं से हो रहा है। तो आप देख सकते हैं अभी एक साइड की रोड बंद है। तो चलो सो दोस्तों हम निकल चुके हैं ट्रैफिक से और नियरली पहुंचने वाले हैं Badrinath धाम के लिए। तो आज तो हमारे दर्शन नहीं होंगे लेकिन नेक्स्ट मॉर्निंग में हम ज़रूर करेंगे दर्शन। तो और हम आ चुके हैं यहाँ पे चेकिंग एरिया में। उसके बाद चेकिंग होने के बाद
Thank you.
हम बढ़ चुके हैं आगे की ओर। तो यहाँ से कम से कम एक से दो किलोमीटर का रास्ता है और हमने जो रूम है पहले से बुक कर रखा था यहाँ पे। तो चलो मिलते हैं आपको। और ये यहाँ का है बाज़ार, आप देख सकते हो छोटा सा मार्केट यहाँ पे लगा हुआ है। तो अभी हम पहुँचने वाले हैं नियरली। तो मैं आपको दिखाती हूँ सीधा घर से Badrinath का व्यू, क्योंकि जो हमने रूम लिया है वो काफ़ी ऐसा लिया है कि मतलब जहाँ से मंदिर का व्यू काफ़ी सीधा सामने दिखाई देता है। तो मिलते हैं आपको। सो फाइनली हम पहुंच चुके हैं अपने रूम पे और मैं आपको ले जा रही हूँ बाहर से मंदिर का व्यू दिखाने के लिए कि नाइट में मंदिर का व्यू कैसा दिखता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मंदिर है बिल्कुल हमारे सामने और अभी भी आप देख सकते हो कितना ज़्यादा क्राउड है। मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हो कितना सुंदर लग रहा है मंदिर। तो अभी जो मंदिर के कपाट है बंद हो रखे हैं, पर लोग अभी वेटिंग एरिया पे खड़े हुए हैं जैसे कि आप देख सकते हो। तो काफ़ी अच्छा लगा, मतलब इतनी भक्ति भावना है लोगों के अंदर कि अभी तक वहाँ पे बैठे हुए हैं अपना नंबर लगा के कि हमारा नंबर आए मॉर्निंग में। तो दोस्तों हम तो मॉर्निंग में ही जाएंगे, तो अभी तो हम थोड़ा रेस्ट करेंगे, उसके बाद मॉर्निंग अर्ली मॉर्निंग जाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो नदी का बहाव है काफ़ी तेज़ है और मंदिर को आप देख सकते हो जगमगा रहा है। तो काफ़ी सुंदर लगा मुझे यहाँ पे आके, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा। लेकिन रोड काफ़ी नैरो है और थोड़ा बहुत ट्रैफिक था। एनीवे चलो मिलते हैं नेक्स्ट। सो फाइनली हेलो दोस्तों, मॉर्निंग हो चुकी है और हम निकल चुके हैं अपने मंदिर में भगवान जी के दर्शन करने के लिए। तो आप देख सकते हो वेदर भी काफ़ी अच्छा हो रखा है, धूप आ रखी है, तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहेगा। Let's see, देखते हैं। और लेकिन क्राउड काफ़ी ज़्यादा है। तो आप जैसे कि देख सकते हैं सभी लोग निकल चुके हैं मंदिर बाबा Badrinath जी के दर्शन करने के लिए। तो अभी भी काफ़ी ज़्यादा भीड़ लगी है, लेकिन हमारे जो जय हैं उनके दोस्त यहाँ पे उनकी ड्यूटी लगी हुई है, तो देखते हैं कि उनकी मदद से हम पहुँच जाएंगे, दर्शन जल्दी हो जाएंगे हमारे। और आप जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा भीड़ है और गर्म पानी के कुंड आप जैसे कि देख सकते हैं, नहाने के लिए पूरी पूरी सुविधा है यहाँ पे। और गर्म कुंड से पानी एकदम गर्म आता है, क्योंकि मैं यमुनोत्री में धाम में नहाई थी और आप देख सकते हो कितना ज़्यादा गर्म पानी का बहाव वहाँ पे आ रहा है। और फाइनली हम यहाँ पे लगा रहे हैं अपने माथे पे टीका, तो पंडित जी लगा रहे हैं हमारे माथे पे टीका, तो उनको दान दक्षिणा थोड़ी बहुत देनी पड़ती है। सो हमने ले लिया है प्रसाद और निकल चुके हैं बाबा Badrinath जी के दर्शन के लिए। तो अभी वेट करना पड़ेगा हमें क्योंकि ज़्यादा क्राउड है। तो let's see, देखते हैं कब तक नंबर आता है। आप जैसे देख सकते हो कितनी ज़्यादा भीड़ लगी हुई है। तो अभी तो हमने दूर से दर्शन कर लिए, लेकिन अभी अंदर जाने के लिए हमें थोड़ा वेट करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हो कितना सुंदर लग रहा है यहाँ का वेदर और मंदिर भी साथ में आप देख सकते हो। अभी भी इतना ज़्यादा क्राउड है मॉर्निंग के टाइम पे, अभी बज रहे हैं मॉर्निंग के सात। तो देखते हैं हमारा नंबर कब तक आता है। सो दोस्तों हमने फाइनली अंदर जाके मंदिर के दर्शन जो कि हैं कर लिए हैं। आप देख सकते हो ये अंदर जाने के लिए लाइन है, तो हमारे दर्शन काफ़ी अच्छे तरीके से हो गए थे। और अभी हम आ चुके हैं थोड़ा बाहर और उसके बाद हम जाएंगे पिंड दान करने के लिए पितरों के। तो दर्शन काफ़ी अंदर जाके हमने देखा तो काफ़ी ज़्यादा भीड़ भड़ाका था, तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था, ठीक था। तो अब हम जा रहे हैं नीचे पिंड दान करने के लिए। सो, दोस्तों आप देख सकते हो नदी का जो बहाव है काफ़ी तेज़ है। आप देख सकते हो कितनी तेज़ बहाव से जा रहा है पानी। और यहाँ पे होते हैं हमारे पितरों के पिंडदान, तो हमारे सास ससुर जी कर रहे हैं पिंडदान अब पितृ देवताओं के। तो मैं आपको एक झलक दिखाती हूँ। यहाँ पे हम लोग बैठे हुए हैं और यहाँ पे हमारी पूरी पूजा की सामग्री रेडी हो चुकी है। तो पंडित जी आ रहे हैं गंगा जल लेके उधर से और फिर वो करेंगे स्टार्ट पूजा।
तो आप देख सकते हो यहाँ पे, और जो धूप है काफ़ी ज़्यादा गर्मी भी हो रही है। तो मैं तो जैकेट पहन के गई थी, मुझे काफ़ी गर्मी लगी तो फिर मैंने जैकेट उतार दी कुछ टाइम बाद। और आप देख सकते हो पूजा स्टार्ट हो चुकी है। तो दोस्तों यहाँ पे आप अपने पितृ देवताओं को पिंडदान दे सकते हो, गाय दान दे सकते हो। तो मतलब काफ़ी अच्छी पूजा मानी जाती है। अगर आप Badrinath धाम आते हो तो आपको अपने पितरों के लिए पिंडदान करना ज़रूरी है। तो दोस्तों जो पूजा होती है मात्र आधे घंटे से लेके एक घंटे के बीच में होती है, तो पूजा जल्दी हो जाती है। उसके बाद हमारा जो प्रोग्राम है नेक्स्ट जाने का वो है माणा विलेज। आपको पता होगा इंडिया का प्रथम गांव। तो चलते हैं उधर और देखेंगे उधर। सो दोस्तों काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा Badrinath धाम मंदिर का, दर्शन अच्छे तरीके से हो गए थे। अब हम जा रहे हैं माणा विलेज और उसके बाद हमारा अगर प्रोग्राम बनता है तो हम वसुधारा भी जा सकते हैं, और अगर नहीं, अगर ऐसी धूप रही तो प्रोग्राम कैंसिल भी हो सकता है वसुधारा का। तो let's see, देखते हैं। दोस्तों हम पहुंच चुके हैं अपनी मंजिल पे और आप देख सकते हो यहाँ पे रखी है भीमशिला। जब भीम जा रहे थे स्वर्ग यात्रा करने के लिए तो यहाँ पे कोई पुल नहीं था, तो उन्होंने भीम शिला यहाँ पे रखी थी। और आप देख सकते हो यहाँ पे है एक छोटा सा मंदिर सरस्वती माता का। तो काफ़ी ज़्यादा क्राउड है। और यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर जाने के लिए वसुधारा का रास्ता है और ये है माता सरस्वती जी। तो आप देख सकते हो काफ़ी स्पीड में ये आते हैं ऊपर से। तो उसके बाद यहाँ तक ही हमें दिखाई देता है। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम दूसरे रूट पे देखेंगे तो वहाँ पे हमें दिखाई नहीं देगी। तो हम फाइनली माना विलेज भी घूम चुके हैं, काफ़ी अच्छा लगा यहाँ पे। आप देख सकते हो यहाँ पे चाय की दुकान भी है और यहाँ पे काफ़ी सारे छोटे छोटे वेद व्यास जी के मंदिर और भगवान गणेश जी के मंदिर भी हैं काफ़ी ज़्यादा। तो आप देख सकते हो हमने यहाँ पे फ़ोटो भी क्लिक करवाई थी। सो, दोस्तों हम वसुधारा नहीं जा पाई because गर्मी ज़्यादा थी, तो हम निकल चुके हैं अपने घर के लिए। पर मुझे लगता नहीं कि हम घर पहुंच पाएंगे, तो हमें कहीं रुकना पड़ेगा रास्ते में। तो देखते हैं उसके बाद हम कहाँ जाएंगे। मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग।